नमस्कार दोस्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, गृहस्थ जीवन में किसी भी प्रकार की परिस्थिति आई हुई है, आपको किसी भी प्रकार की समस्या है, धन से संबंधित, संतान से संबंधित, नौकरी से संबंधित, आप बिल्कुल सारे उपायों से परेशान हो चुके हैं, आप बहुत परिश्रम कर रहे हैं, बहुत उपाय कर रहे हैं, फिर भी आपको फल की प्राप्ति नहीं हो रही। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, अगर आपके ऊपर कोई बंधन है, जब तक वो बंधन नहीं खुलता है तब तक सारे उपाय निष्फल हो जाते हैं। उन उपायों का फल तभी प्राप्त होता है जब आप बंधन से मुक्त हो जाएँ। आज हम आपको बंधन से मुक्त करने वाला, अगर किसी ने आपके ऊपर कुछ टोना टोटका किया हुआ है, या नौ ग्रहों की दृष्टि है, या आपके ऊपर नजर दोष है, या कोख बंधन है, या शरीर बंधन है, या व्यापार बंधन है, किसी भी प्रकार का बंधन है, शरीर हर समय बीमार रहता है, तो आपको एक ऐसा उपाय बता रहे हैं, इस उपाय को करने से सभी प्रकार के बंधनों से मुक्ति मिलेगी। इस उपाय को जो है आप जरूर करें, परंतु इसे जानने से पहले जो भी दोस्त हमारी चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक B S Sharma Bhardwaj channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे हमारी वीडियो का प्रति अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय में आपको ज्यादा वस्तुओं की आवश्यकता नहीं है, कुछ वस्तुओं की आवश्यकता पड़ेगी। ये उपाय आपको सोमवार के दिन से प्रारंभ करना है। सोमवार के दिन से आपको करना यह है कि सबसे पहले नहाने वाले पानी में, जिस पानी में आप स्नान करते हैं, उस पानी में आपको करना यह है कि नहाने के पानी में सुगंधित केवड़ा या गुलाब जल थोड़ा सा डालना है, थोड़ा सा नींबू का रस डाल करके, एक दो बूंद डाल करके आपको स्नान करना है। आप ज्यादा पानी में नहीं डाल सकते, एक लोटे में डाल करके वो ऊपर से डाल लें, इसमें कोई नियम नहीं है। शैम्पू साबुन भी साथ में प्रयोग कर ले, कोई दोष नहीं है। स्नान करके फिर एक लोटे में आपको जल लेना है और उसमें आपको धतूरे का फूल डालना है।
अगर धतूरा नहीं मिलता है, धतूरे का मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, फूल या फल, नहीं तो आप बेल पत्र भी डाल सकते हैं, और दोनों मिल जाए दोनों डाल लें। और आपको एक से आठ बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप उस लोटे को हाथ में लेकर के करना है और करके जाकर के शिवलिंग पर उसे अर्पित कर देना है। अपनी मनोकामना बोलती हो चढ़ा करके आ जाए। ऐसा आपको 45 दिन लगातार करना है। जैसे स्त्री का मासिक धर्म आ जाता है तो उन दिनों में छोड़ दे, आगे के दिन जो है, जैसे 20 दिन हो गए, मासिक धर्म आ गया, शुद्ध होने के बाद में जो गिना जाएगा वो इक्कीसवां दिन गिना जाएगा, इसमें बीच में खंडित नहीं होता है। जानबूझ के ना छोड़े, शरीर कष्ट हो, बीमार हो, या सूतक पातक हो, या मासिक धर्म की स्थिति हो, तब इंसान छोड़ सकता है। इसे 45 दिन कर लें। दोस्तों देखना शरीर के ऊपर कैसा भी बंधन होगा, कोई टोना टोटका है, किया कराया है, हर प्रकार के बंधन से मुक्ति मिलेगी। जो आप बेलपत्र चढ़ाते हैं, उस बेलपत्र पर ध्यान रखें, बेलपत्र कभी भी जो है चढ़ाते बिना चंदन लगाए ना चढ़ाए, चाहे लाल चंदन हो चाहे पीला चंदन हो, थोड़ा चंदन का टीका लगा के ज़रूर चढ़ाएँ। चिकनी साइड होती है उधर चंदन लगाया जाता है, चिकनी साइड ही नीचे की साइड में रहती है, इस प्रकार से शिवलिंग पर चढ़ाएँ। दोस्तों इस उपाय को करें। अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिले। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्ण।